Shiba Inu coin की दोस्तों और मार्केट के रिलेटिव काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी लेके आपके सामने हाजिर हैं। Shiba Inu coin की ट्विटर पे कितनी बर्निंग हुई और क्या कुछ निकल के सामने आया वो ही बताएंगे। वीडियो के साथ एंड तक बने रहेंगे, टाइम बिल्कुल भी खराब नहीं करेंगे, सीधा ट्विटर पे चलते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए ताकि आपको लगातार ऐसी वीडियोज मिलती रहे, कोई अपडेट आपसे छूटे ना। और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उसे भी जाके फटाफट ज्वाइन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात की जाए, पहला ट्वीट जो Shiba Inu coin की तरफ से निकल के आया है, top meme token by social activity की अगर यहाँ पे बात की जाए, जो लिस्ट यहाँ पे शो हो रही है, नंबर वन पे डोज और पेपे नंबर टू पे आ चुका है, Shiba Inu coin यहाँ पे नंबर थ्री पे दिखाई दे रहा है। लगभग ग्यारह पॉइंट पाँच के हो चुकी है यहाँ पे सोशल एक्टिविटी। और भी यहाँ परसेंटेज की बात की तो पॉइंट सत्तर परसेंट बढ़ चुका है, कह सकते हो सोशल डोमिनेंस यहाँ पे बढ़ चुका है Shiba Inu coin का। और अगला ट्वीट है दोस्तों, जो नेक्स्ट टारगेट निकल के आ रहे हैं, बड़े एनालिसिस का जो टारगेट्स निकल के आ रहे हैं, बहुत जल्द इनका कहना है कि Shiba Inu coin यहाँ से चार जीरो एटी एट तक प्राइस पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी शानदार दोस्तों, ये भी कहा जा सकता है एनालिसिस की बड़ी रिपोर्ट है। और यहाँ पे बिटकॉइन का भी एक टारगेट्स यहाँ पे निकल के सामने है, जैसा चार्ट है, चार्ट के हिसाब से एनालिसिस यहाँ पे बता रहे हैं कि नेक्स्ट जो टारगेट है वो साठ के और उसके बाद चौहत्तर के, सेवेंटी फोर के तक के टारगेट दिखेंगे। चार्ट एक लुकिंग गुड, जो चार्ट बता रहे हैं ना उसकी लुकिंग जो है वो बहुत गुड हो चुकी है। तो आने वाला टाइम बिटकॉइन अगर उनहत्तर के और चौहत्तर के तक जा सकता है, जो टारगेट ओपन हुए हैं आज, अभी पचास मिनट पहले ये ट्वीट है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट कह सकते हो अगर सेवेंटी फोर के को मार्केट ब्रेक करती है, सेवेंटी फाइव की तरफ बढ़ती है, तो समझ लेना कि एक बड़ी रैली जिसकी बात हो रही है वो रैली यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है और उसको टाइम नहीं लगेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा बिटकॉइन कब एक लाख के आसपास पहुंच गया, क्योंकि नेक्स्ट टारगेट अस्सी के है और उसके बाद बढ़ता ही जाना है। लेकिन जब तक सेवेंटी फोर के जोन को क्रॉस नहीं करता, वहां से ऊपर क्लोजिंग नहीं होती, तब तक हो सकता है यहाँ से एक बार फिर नीचे की तरफ प्राइस आ सकता है, जब तक ऊपर क्लोजिंग नहीं होती। जब ऊपर क्लोजिंग हो गई फिर एक तरफा समझ लेना मार्केट का कि मार्केट अब बढ़ने वाली है। अगला ट्वीट है दोस्तों Shiba बर्न पोर्टल की तरफ से, जो यहाँ पे बर्निंग की गई है, चौबीस लाख अड़सठ हज़ार कॉइन यहाँ पे बर्न किए गए हैं बर्न पोर्टल द्वारा। बर्न पोर्टल अपना work regularity daily to daily करता आ रहा है और सप्लाई कहीं ना कहीं कम करने में हेल्प हो रही है, तो आने वाला टाइम अच्छा ही रहने वाला है। और अगला ट्वीट जो दोस्तों निकल के सामने आया, ये भी एक शानदार ट्वीट है, क्योंकि वेल्स की जो है गिनती, अगर वेल्स किसी कॉइन के अंदर दिलचस्पी दिखा रही है तो इसका मतलब साफ है कि उस कॉइन के अंदर पोटेंशियल है बढ़ने की, तभी वेल्स एंट्री बनाती है। और Shiba Inu coin के अंदर यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव ट्रिलियन वेल्स ने यहाँ पे फिर से ट्रांसफ़र की है, तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं वेल्स ज़्यादा से ज़्यादा Shiba Inu coin और डोज कॉइन, इन दो कॉइनों के अंदर ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करती है।
तो तीन पॉइंट पाँच trillion Shiba Inu coin buy किए गए हैं वेल्स द्वारा। तो आप एक अंदाजा, एक सिनेरियो आपको दिखाई दे रहा होगा कि आने वाला टाइम कैसा रहने वाला है। और यहाँ पे bitcoin is currently trading above छियासठ हज़ार। तो छियासठ हज़ार को बिटकॉइन दोबारा से टेस्ट करके ऊपर की तरफ जाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। और एल सल्वाडोर ने buy more bitcoin today, this is the way, इस वे के हिसाब से दोस्तों बाइंग यहाँ पे एल सल्वाडोर द्वारा डेली एक बिटकॉइन यहाँ पे बाय किया जा रहा है। तो पोर्टफोलियो उनका बढ़ता ही जा रहा है धीरे धीरे। तो आने वाला टाइम कहीं ना कहीं एल सल्वाडोर जो कंट्री है उसके लिए, उसके जो वहाँ के लोग हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। और यहाँ पे मैंने सुबह वाली वीडियो में भी बताया था, जो नए लोग आए उनको दोबारा बताता हूँ। USA senate vote to overturn SEC rule. तो यहाँ पे जो एसईसी के रूल है उनको चेंज करने के लिए, बदलने के लिए जो रुकावटें आ रही है बिट, बिटकॉइन को या Cryptocurrency को एसईसी द्वारा की जा रही है, उसको यहाँ पे चेंज करने के लिए वोटिंग की गई है। मतलब कह सकते हो आप यहाँ पे उसको रेगुलेट करने के लिए। तो कोई एस ओ सी एस एक एस ई सी ही है जो कि रास्ते का रोड़ा बन रही है बिटकॉइन के और Cryptocurrency को, तो इसको हटाने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है यूएसए के अंदर। तो ये भी एक बहुत बड़ी शानदार गुड न्यूज़ दोस्तों कही जा सकती है। आगे वाले ट्वीट दोस्तों जो भी है मैंने पिछली वीडियो सुबह वाली वीडियो में कवर कर रखे हैं, जिसने नहीं देखी वो सुबह वाली वीडियो देख सकता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में। Thank you for watching.